ट्विटर पर कांग्रेस नेता अधीर रंजन चौधरी के एक ट्वीट पर बवाल मचा हुआ है। 11 मई को अधीर रंजन चौधरी ने एक ट्वीट किया था, जिसे उन्होंने बाद में मिटा भी दिया। आखिर उन्होंने ऐसा क्या ट्वीट किया कि उन्हें अपना ट्वीट मिटाना पड़ा? दरअसल अधीर रंजन चौधरी ने चीन को आगाह करते हुए और भारतीय सेना की तारीफ करते हुए लिखा, तुम जैसे जहर भरे सांपों से निपटना भारतीय सेना जानती है और भारत सरकार को सलाह दी कि ताइवान को जल्द ही राजनयिक पहचान दे दिया जाना चाहिए। उन्होंने कोई गलत ट्वीट नहीं किया था, न ही इस ट्वीट से किसी भारतीय की आलोचना हो रही थी और न ही वे किसी भारतीय या भारत को भला बुरा कह रहे थे। लेकिन ऐसा आखिर क्या हुआ कि उन्हें अपना यह ट्वीट मिटाना पड़ा? संभवतः उन्होंने पिछले दिनों भारतीय सेना और चीनी सेना के बीच हुई झड़प और वायु सीमा के उल्लंघन को देखते हुए यह ट्वीट किया था। इस ट्वीट को डिलीट करने के पीछे कांग्रेस की आला कमान की नाराजगी की बात सामने आ रही है। यह खबर कई बार आ चुकी है कि कांग्रेस पार्टी का चीन से दोस्ताना संबंध है और चीनी दूतावास में राहुल गांधी के जाने की बातें भी सामने आई थी। अधीर रंजन चौधरी के ट्वीट को डिलीट करने के पीछे भी इसी कारण को लेकर ट्विटर पर लोग अपनी राय रख रहे हैं और सवाल भी उठा रहे हैं कि आखिर चीन से कांग्रेस को डर क्यों लगता है। Bureau report, DNX TV, Raipur.